स्वागत है आप सभी का। 18वीं लोकसभा के एक ऐसे चेहरे जिन्होंने 4 जून 2024 को लोकसभा चुनाव का परिणाम आने के बाद 25 साल 3 महीने 3 दिन की आयु पूरी की और आज़ादी के बाद से जो सबसे युवा सांसद होने का रिकॉर्ड है वो भी तोड़ा। और ये उत्तर प्रदेश की राजनीति और उत्तर प्रदेश के समाज के लोगों के लिए सौभाग्य की बात है कि ये वो चेहरा हमारे प्रदेश, हमारी मिट्टी से आते हैं। ऐसा चेहरा जो समाजवाद की विचारधारा को आगे बढ़ना, बढ़ाने की बात करते हैं, ऐसा किरदार जो राजनीतिक परिवार से आते हैं। तो आइए उनसे बात करते हैं, समझते हैं कि राजनीति और राजनीति से होने वाला विकास, उसको लेकर उनका मत, विचार, दृष्टिकोण और आगामी योजना क्या है। नमस्कार।
नमस्कार।
तो पहला मेरा प्रश्न आपसे यही है कि जैसे कि मैंने अभी जिक्र किया कि आप भी, आपके जितने मैंने भाषण सुने उसमें आप बड़े गंभीर नज़र आते हैं और आपके पिताजी भी काफ़ी स्थिर भाव नज़र आते हैं। तो ये राजनीति में आने के बाद ऐसा हुआ है या शुरू से ही ऐसा स्वभाव रहा है या कोई और फिल्टर है?
नहीं, फ़िल्टर कुछ नहीं है। शुरुआत से ऐसा रहा है। मुझे लगता है जब भाषण दिया जाता है तो लोग आपको सुनने के लिए आते हैं और भाषणों में मुद्दे रखने बहुत ज़रूरी होते हैं, खास करके चुनावी भाषणों में।
जी।
वहाँ पे लोग इतनी गर्मी में अपने साधन से आते हैं, वो चाहते हैं कि उन सभी लोगों के मुद्दे रखे जाएं। हमारे नौजवानों के मुद्दे, agniveer से लेकर के paper leak से, किसानों के मुद्दे, महिलाओं के मुद्दे। तो स्वाभाविक है कि हमको मुद्दों पे भाषण देने चाहिए और सीरियसनेस पहले से ही थी, अब यही नेचर है।
अच्छा, कुछ समय पहले आप लंदन की यूनिवर्सिटी से बी अकाउंटिंग एंड मैनेजमेंट में ग्रेजुएशन पूरी करके आए। तो मैंने देखा है कि जो राजनीतिक परिवार हैं और बाहर की पढ़ाई है, इनका रिश्ता इतना मजबूत कैसे है?
देखिए, बाहर की पढ़ाई थोड़ी यहाँ से अलग है और बाहर से आप कल्चर भी यहाँ का अलग है। आप बाहर जाइए तो थोड़ा सेल्फ डिपेंडेंसी ज़्यादा है, अपने आत्मनिर्भर होकर के काम करना पड़ता है। और जैसे बहुत से बड़े लोगों ने पहले कहा है कि अगर आप घूमते हैं, ज़रूरी नहीं है कि बाहर घूमिए, अगर आप अपने देश में ही घूमिए तो बहुत चीज़ें सीखने को मिलती हैं।
हम्म।
तो जो भी मैंने वहाँ पर सीखा है, जो भी मैंने वहाँ पे जाना है, और एक नए तरीके से काम होता है, एक अलग तरीके से काम होता है, वो उसको हम अपने समाज से कैसे जोड़ सकते हैं, अपने समाज को उन चीज़ों से, और यहाँ पे वो राजनीति और इंफ्रास्ट्रक्चर कैसे प्रोवाइड कर सकते हैं अपने लोगों के लिए, ये ज़रूरी।
अच्छा, 4 जून 2024 को आपकी उम्र 25 साल 3 महीने 3 दिन पूरी हो गई और जहाँ तक मुझे याद है 16 मार्च को चुनाव की तारीखों का ऐलान हुआ, उसके दो हफ्ते पहले आपकी चुनाव लड़ने की आयु पूरी हुई।
हम्म। जी।
तो ये राजनीति में आना सुनियोजित था या धीरे-धीरे ऐसा कोई आधार बना उसके बाद आप राजनीति में आए, चुनाव लड़ने का फैसला लिया?
देखिए, आना कभी ना कभी तो था ही।
जी।
और ये ज़रूर चर्चा का विषय था कि इतनी जल्दी आना है कि नहीं आना है। दूसरी ये चीज़ थी कि जो पेपर वर्क है वो कंप्लीट हो पाएगा और वो लीगल तौर पे क्या हम चुनाव लड़ पाएंगे या नहीं लड़ पाएंगे।
हम्म।
और संजोग ऐसा बनता चला गया, शुरुआत से लेकर अंत तक आप देखिए कि चुनाव की तारीखों का ऐलान हुआ, टिकट मिला, लोगों के बीच गए तो लोगों ने जितनी हमारी आशा थी उससे कई ज़्यादा हमको समर्थन दिया।
हम्म।
सिर्फ नौजवानों के साथ साथ हमें बुज़ुर्गों का भी आशीर्वाद मिला। तो ये संजोग बनता चला गया और जीत की ओर हम बढ़ते चले गए।
अच्छा, मैंने एक साक्षात्कार में आपने ये कहा कि युवाओं की आवाज़ उठाना संसद में ये मेरा लक्ष्य रहेगा। तो युवाओं के लिए और एक यु, मतलब एक बतौर एक युवा सांसद युवाओं के लिए आपके पास और क्या है कि जिससे आने वाले समय में युवा का जो विश्वास है वो बना रहे?
देखिए, सांसद मैं कौशांबी का हूँ और कौशांबी में बुज़ुर्ग भी हैं, किसान भी हैं, महिलाएं भी हैं, युवाओं भी हैं। युवाओं की बात हम ज़्यादा मजबूती से उठा सकते हैं क्योंकि हमको एक समय मिलता है संसद में बोलने का, उसमें आप सारे मुद्दे नहीं रख पाएंगे और युवा हमसे कनेक्ट करते हैं, युवा को हमसे उम्मीदें हैं क्योंकि ये स्वाभाविक है जो वो देखते हैं।
हम्म।
अब किसान किसान नेता से कनेक्ट करते हैं, युवा हमसे कनेक्ट करते हैं। तो मैंने वो बात कही है कि सबसे पहले प्राथमिकता यह है कि जितना समय मुझे मिलेगा युवाओं की बेरोज़गारी, paper leak अभी भी मुद्दे हैं क्योंकि सरकार वही है, तो उन मुद्दों को उठाना और मजबूती से उठाना ताकि सरकार उस पर एक्शन लेके काम कर सके, हमारे नौजवानों को रोज़गार दे सके, ताकि उनका घर चल सके।
हम्म।
ये मुद्दे लेकर के मैं संसद भवन में जा रहा हूँ, वहाँ पे उठाने का काम करूँगा और और समय मिलेगा तो हमारे किसानों के लिए, माताओं के लिए सभी मुद्दे ऐसे हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है, वो उठाने का काम करेंगे।
आपने और जैसे एक दो मुद्दों का नाम लिया, agniveer, paper leak, और तो इन मुद्दों पर जैसे मान लीजिए अगर सरकार विपक्ष से ये उम्मीद करती है कि इस पर विपक्षी नेता अपनी राय दें और राय न दे तो जब चर्चा हो तो प्रश्नकाल में ऐसे प्रश्न करें जिससे उस पर कोई भावी योजना बनाई जा सके। तो ये जो दो बड़ी समस्याएं हैं जिन पर विपक्ष हमेशा सरकार के लिए आलोचनात्मक रहता है, चाहे वो agniveer हो, paper leak हो, किसानों की समस्या हो, आपने जैसे उत्तर प्रदेश में खुले जानवरों की, आवारा पशुओं की समस्या है, तो इनको लेकर आपका क्या एक्शन प्लान रहेगा?
हम्म। खुले जानवरों की बहुत प्रॉब्लम है। हम्म। देखिए, हम विपक्ष पे हैं, हम सिर्फ सवाल उठा सकते हैं और संवाद से ही सरकार से काम करवा सकते हैं।
जी। हम्म।
तो हमारा ये दायित्व है कि हम बार बार वो सवाल उठाते रहें, सरकार की नाक में दम करें या सरकार से मिल करके हमारे नौजवानों के लिए, किसानों के लिए। और किसानों की मैं बात करूं तो आवारा पशु एक ऐसी दिक्कत है जो अभी हाल ही में आई है, तो इससे कैसे निजात पा सकते हैं?
हम्म।
हमारे नौजवान के लिए सरकारी भर्तियां में सीटें खाली हैं लेकिन भर्ती नहीं हो रही है, पद रिक्त हैं।
पद रिक्त हैं।
और उसके इससे पहले जो पेपर हो रहा है, पेपर ही लीक हो जा रहे हैं। तो हम नौजवान हैं, नौजवान इतने सारे गरीब घर के लोग इतना पैसा दे करके तैयारी करते हैं। अब ऑनलाइन तैयारी होने लग गई है, यहाँ पे हॉस्टल में रहते हैं उसका पैसा देते हैं। तो जब paper leak समय आता है कि अपना जो भी तैयारी की है उसको पर, परीक्षा में लिख करके और अपना दिखाएं कि उन्होंने क्या तैयारियां की है और आगे बढ़ें, तब paper leak हो जाता है।
हम्म।
तो ये उनका मनोबल भी बहुत डाउन कर देता है। तो बहुत से ऐसे मुद्दे जो हमको संसद भवन में उठाने हैं और बार बार सरकार के साथ काम करके, सरकार से सवाल पूछ करके हमको अपने लोगों के लिए काम करना बहुत ज़रूरी है। तो मैं यकीन के साथ कह सकता हूँ कि अब की बार विपक्ष मजबूत है तो सरकार शायद ज़्यादा सुने अपने लोगों के मुद्दे।
अच्छा, जिस संसदीय क्षेत्र से आप आते हैं कौशांबी, उत्तर प्रदेश में उसकी गिनती विकसित शहरों में नहीं होती। और जो आपके चुनाव में आपके सामने खड़े थे श्री विनोद सोनकर जी, भाजपा के दिग्गज नेता रहे, दो बार के सांसद रहे, तो आपको नहीं लगता, और आपने एक कई लोगों का ही मानना है और आपने भी कहा है कि वो वहाँ पर बिजली, पानी, सड़क जो मूलभूत सुविधाएं हैं वो भी एक मुद्दा है। तो आपको नहीं लगता कि ये आयरनी है कि अगर आज़ादी के आज़ादी को सत्तर पचहत्तर साल से ज़्यादा हो गए, लेकिन फिर भी उत्तर प्रदेश का एक शहर मूलभूत सुविधाओं के लिए लड़ रहा है?
देखिए, आयरनी है या फिर एक आप कह सकते हैं सर्कमस्टांस ऐसी अनफॉर्चुनेट सर्कमस्टांसेस है कि अभी भी हो सकता है कि हमारे बॉर्डर के कई ऐसे गांव हैं जो निगलेक्ट हो जाते हैं। बॉर्डर के कई गांव हैं जहां पे लोग पहुंच नहीं पाते हैं।
अच्छा।
हम भी हमने बहुत घूमा, लेकिन कई ऐसे गांव हैं जहां पे हम खुद नहीं जा पाए। लेकिन हमको पता है इतने गांव घूम करके कि कुछ ऐसी समस्याएं हैं जो लोगों तक मूलभूत सुविधाएं नहीं पहुंच पाई हैं। तो अब हम विपक्ष पे हैं, हमारे पास बजट बहुत कम है। अगर सरकार में होते तो ऐसे काम करते जो और उठ करके बड़े बड़े हाईवेज़ बना देना या फिर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप कर लेना। लेकिन अब जो हमारे अंतर्गत काम है, प्राथमिकता यही है कि सबको ये सुविधाएं प्राप्त हो, पानी, बिजली, सड़क गांव-गांव में ये मिलना चाहिए। और मैंने इसीलिए वो बात कही थी कि सबसे पहले हमको अपनी नींव मजबूत रखनी पड़ेगी, तब हम आगे बढ़ के कौशाम्बी को और आगे बढ़ा सकते हैं।
अच्छा, माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने आ, आजमगढ़ की एक जनसभा से के बाद कहा कि हम अपने कार्यकर्ताओं की का प्रशिक्षण नहीं करा पाए, जो इलेक्टोरल मैनेजमेंट है उसमें थोड़ा उनसे चूक हुई। जब उनसे ही पूछा गया कि चुनाव में आपकी क्या क्या आपको सीखने को मिला, तो और ये भी एक आरोप लगता रहा है, ये राजनीतिक प्रश्न जैसा साउंड कर सकता है कि कि सपा के कार्यकर्ता माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष के मुख्यमंत्री बनने से पहले ही उस भाव में आ जाते हैं मुख्यमंत्री के, तो इस चीज़ को कैसे नियंत्रित करेंगे अगर कभी भविष्य में आप भी प्रदेश की राजनीति में, विधानसभा में या आगे अग्रसर होते हैं राजनीति में, तो उसे कैसे टैकल करेंगे?
देखिए, पार्टी माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी के नेतृत्व में चलती है, लेकिन एक एक कार्यकर्ता की बहुत बड़ी जिम्मेदारी होती है।
जी। हम्म।
और अगर मैं कौशांबी लोकसभा की बात करूं तो हमारे खुद के चुनाव में हमारे कार्यकर्ताओं ने बहुत जिम्मेदारी निभाई। हम एनालिसिस नहीं कर पाए वो अलग चीज़ है, लेकिन ये यकीन के साथ कह सकता हूँ कि इतनी गर्मी में चुनाव हुआ, फिर भी कार्यकर्ताओं ने बहुत मजबूती से डट करके चुनाव लड़ा, प्रचार किया, वोटिंग के दिन और गिनती के दिन पूरा मंडी के सामने सुरक्षा की अपने वोट की, और गिनती के दिन जब तक आखिरी वोट गिन नहीं गया तब तक खड़े रहे।
हम्म। हम्म।
तो समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ता बहुत मजबूत हैं, बहुत जिम्मेदार हैं। और जैसे जैसे हम चुनाव आ रहे हैं और समाजवादी पार्टी का कारवां बढ़ता चला जा रहा है, हमारे कार्यकर्ताओं का मनोबल बढ़ रहा है और वो और बढ़ चढ़ के चुनाव प्रक्रिया में हिस्सा ले रहे हैं। और आने वाले समय में आप देखेंगे कि जो कार्यकर्ता हैं हमारे, जो अपना इतना मेहनत कर रहे हैं और मजबूती से 27 के चुनाव में मेहनत करके सरकार बनाने का काम करेंगे।
आपने एक और साक्षात्कार में कहा था कि आप मनमोहन सिंह और अटल जी के भाषणों को सुनकर बड़े हुए हैं, तो क्या ऐसा माना जा सकता? और आपका भी जो कौशांबी संसदीय क्षेत्र में भाषण था, बड़ा मतलब उसकी चर्चा काफ़ी हुई, उसके कमेंट सेक्शन में बहुत ज़्यादा लोगों ने सराहना की है, तो ऐसा क्या माना जा सकता है कि जो वक्तृत्व कला है उसकी अभिप्रेरणा कहीं ना कहीं अटल जी भी हैं?
देखिए, वो मैंने उस संदर्भ में कहा था कि जो प्रधानमंत्री रहे हैं, हमने अटल जी को देखा नहीं है, लेकिन आज के दिन उनके भाषण अभी भी यूट्यूब पे हैं, हैं, हमने सुना है।
जी, भाषण सुनते हैं जी।
वो बहुत अच्छे वक्ता थे, क्योंकि वो विपक्ष को भी उतनी ही भूमिका से देखते थे जितना वो अपने लोगों को देखते थे।
हम्म।
आज की तारीख में वो नहीं है। आज की तारीख में विपक्ष को अगर कोई आपके विपक्षी है तो वो आपका दुश्मन हो गया है, वो सिर्फ राजनीतिक विपक्षी नहीं।
हम्म।
और मनमोहन सिंह जी को भी हमने देखा, वो एक डिफरेंट टाइप के वक्ता थे। बहुत लोग बोलते हैं कि वो अच्छे से बोल नहीं पाते थे, ये गलत बात है।
हम्म।
आप क्या बोलते हैं, जितना समय आपको मिलता है, क्या आप मजबूती से अपने लोगों की बात रखते हैं और किस तरीके से बोलते हैं।
हम्म।
अगर आप धीमे बोलते हैं इसका मतलब ये नहीं है कि आप अच्छे वक्ता नहीं।
मनमोहन सिंह जी ने बहुत ज्ञानी व्यक्ति थे वो, वो जब भी बोलते थे पूरे दुनिया सुनती थी। अटल जी उससे और उठ करके बहुत अच्छी तरीके से बोलते थे, तो मैंने उस संदर्भ में बोली थी। और उसके अलावा भी ऐसे कई वक्ता हैं जो प्रधानमंत्री नहीं, नहीं रहे हैं, लेकिन parliament में भी अपने लोगों की बात मजबूती से रखते हैं। तो वक्ता रह, होना बहुत अच्छी बात है, लेकिन जो आप बात बोल रहे हैं क्या वो बिल्कुल सटीक तरीके से बोल रहे हैं और जितना समय मिल रहा है सिर्फ हवाबाजी करके नहीं, बिल्कुल मजबूती से फैक्ट के साथ अपनी बातें रख रहे हैं, वो बहुत ज़रूरी है।
मुलाकात तो शायद शायद ही आपकी दिवंगत श्री मुलायम सिंह यादव जी से हुई हो, पर उनके राजनीतिक किरदार से क्या सीखने को मिलता है बतौर युवा, बतौर सबसे युवा सांसद?
देखिए, उनसे मुलाकात तो मेरी कभी नहीं हुई और उनके करियर को हमारे लोगों ने बहुत फॉलो किया, मैंने उतना फॉलो नहीं कर पाया।
जी।
लेकिन हमारे लोग बताते हैं कि वो अपने कार्यकर्ताओं को बहुत ऊंचा स्थान दे करके, एक बहुत ऊंचा स्थान दे करके राजनीति करते थे। जो भी छोटे से छोटा कार्यकर्ता उनसे मिलने जाता था वो उनका नाम पूछते थे और कई बार ऐसा रहा है कि वो अगली बार उस छोटे कार्यकर्ता को मिले तो फिर उनका नाम जानते थे और नाम पुकार के बुलाते थे। तो ये बहुत टचिंग होता है हमारे लोगों के लिए कि कोई उनका नाम पहचान जाए, नाम जान जाए, उनके लिए बहुत होता है। हमको कोई कहानी बता रहा था कि माननीय मुलायम सिंह जी एक बार एक रैली में गए थे, तो वहाँ पे एक ऐसा ही छोटा कार्यकर्ता मिल गया उनको, तो वो रैली ख़त्म करके अपने हेलीकॉप्टर पे जा रहे थे।
हम्म। हम्म।
तो वो उन्होंने कार्यकर्ता को बुलाया और पूछा कि क्यों तुम किससे आए हो रैली से? तो उन्होंने बोला नेताजी मैं साइकिल से आया हूँ।
हाँ।
तो उन्होंने उसको पकड़ के अपने हेलीकॉप्टर में बैठा के ले गए और उसकी साइकिल वहाँ पे पहुँचवा दी। तो ये है, अब ये लोग जो हैं कार्यकर्ता, इससे बहुत भावुक हो जाते हैं और बहुत मजबूती उनको मिल जाती है कि इतने बड़े नेता होते भी हमारा ध्यान रखा जा रहा है। तो मैंने उनका राजनीतिक करियर इतना फॉलो नहीं किया, लेकिन जितना सुनने को मिलता है इसीलिए लोग उनको इतना धरती पुत्र कहते हैं, नेताजी कहते हैं, इतना सम्मान देते हैं।
धरती पुत्र कहते थे।
तो उनका भी करियर बहुत अच्छा रहा।
प्रधानमंत्री श्री narendra modi जी के काम को कितना पसंद करते हैं?
देखिए, मेरा राजनीति में आना ये भी एक बहुत बड़ी बात थी कि जिस तरीके से 10 साल काम हो या ना हो वो अलग विषय है। पहले भी ऐसा नहीं है कि पहले सरकारों में 100% काम होता था, लेकिन काम कुछ होता था कुछ नहीं होता था। लेकिन जो माहौल आज देश में बन गया है वो अच्छा नहीं है। चाहे उसमें न्यूज़ या फिर अ, मीडिया का आप उसमें देख लीजिए जो इनपुट रहा है, और वो हम सब जानते हैं कि वो सरकार के दबाव में काम कर रहे हैं। सरकार जिस तरीके से पूरे देश में एक ऐसा माहौल है लड़ाई का, आप धर्म के नाम पे लोगों को लड़ाइए या फिर एक धर्म को इतना अवगत करा दीजिए कि उनको एक माइनॉरिटी से खतरा है और वो उस नाम पे वोट करें। इस चुनावी भाषण में आपने माननीय प्रधानमंत्री जी को सुना होगा, उनके पहले के भाषणों से अब की भाषण जो रहा है उसका स्तर बहुत नीचे गिर गया। पहले जब वो 2014 में आए थे तब भी उनके भाषण उठा के देखिए और अब उसमें ज़मीन आसमान का फ़र्क। जिस तरीके से उन्होंने मंगलसूत्र की बात की, जिस तरीके से उन्होंने हिंदू मुस्लिम की बात की, कपड़े से पहचान लिया जाए, और भी ऐसे काफ़ी हैं जिस तरीके से उन्होंने मुजरा और ऐसे शब्द प्रयोग किए जो प्रधानमंत्री को सूट नहीं करता है।
हम्म। कपड़े से पहचान लिए जाते हैं। हम्म।
तो आप देख लीजिए कि काम हो या ना हो, लेकिन देश में ऐसा कोई माहौल नहीं बनना चाहिए जिस वजह से लोग आपस में लड़ें, आपस में नफरत करें। आज देश में वो माहौल बन गया है, तो ये ठीक बात नहीं है।
प्रदेश की राजनीति के एक और चर्चित चेहरे ने आपका समर्थन किया या आपका साथ दिया, जनसत्ता दल के मुखिया राजा भैया, उनसे क्या कुछ सीखने को मिला?
देखिए, जब हम चुनावी मैदान में थे और नॉमिनेशन की प्रक्रिया ख़त्म हो गई थी, तो जनसत्ता दल ने अपना कोई कैंडिडेट नहीं उतारा था।
हम्म।
तब हम हमारे पास एक ऐसा बहुत वोट बैंक बड़ा था जो फ्री हो गया था, तो हमारी ये नैतिक जिम्मेदारी बनती थी कि हम उस वोट बैंक के पास जाके अपना विजन रख सकें। उनके सामने भारतीय जनता पार्टी और समाजवादी पार्टी का कैंडिडेट था, एक नया चेहरा था और एक इनकम्बेंट था।
हम्म।
तो उन्होंने हमारा विजन समझ करके, हमारा स्वभाव देख करके हमको आशीर्वाद दिया, तो मैं उनका धन्यवाद देना चाहूँगा। और जिस तरीके से आप देख रहे हैं कि उनके पास एक बहुत बड़ा वोट बैंक है, उससे ये सीखने को मिलता है कि कहीं ना कहीं वो अपने लोगों से कनेक्टेड है, अपने लोगों की समस्या सुनते हैं, अपने लोगों के बीच रहते हैं और इंडिपेंडेंट रह कर के भी, और जब उन्होंने पार्टी बनाई तब भी वो वोट बैंक उनके पास है। तो ये स्वाभाविक है कि अपने लोगों के साथ कनेक्ट रखना बहुत ज़रूरी है, ताकि वो आपके सुख दुख और दर्द में हमेशा साथ दें और जहाँ पे भी आप जाएं तो आपको फॉलो करें। तो ये सीखने को हमको जनसत्ता दल से मिला।
अच्छा, चुनावी मंच पर आप श्री akhilesh yadav जी के साथ नजर आए और अच्छी केमिस्ट्री नजर आई, उन्होंने आप पर भरोसा जताया और आप अपेक्षा से अधिक उस पर खरे उतरे। तो चुनाव से पहले और चुनाव के बाद उन्होंने आपको क्या कहा?
देखिए, चुनाव से पहले उन्होंने हमको कहा था कि मजबूती से चुनाव लड़ना, और क्योंकि लोकसभा का चुनाव बहुत बड़ा होता है और उत्तर प्रदेश में हर चुनाव बहुत कठिन होता है, बड़ा ही है, और ऐसे चुनाव में किसी नौजवान पे आप अब भरोसा जताएंगे तो वो एक राष्ट्रीय नेतृत्व के विजन के बारे में बहुत कुछ बोलता है कि उनका विजन क्या है, वो आने वाली राजनीति कैसा देखना चाहते हैं, parliament में किस तरीके की डिबेट हो, किस तरीके की भाषा इस्तेमाल हो, किस तरीके का विजन रखा जाए।
बड़ा ही है।
तो उन्होंने चुनाव से पहले तो मुझे बोला था बहुत मजबूती से चुनाव लड़ना, और स्वाभाविक है कि भरोसा जताया था, हम उनके भरोसे पे उतरे, खड़े उतरे।
खरे उतरे,
और चुनाव के बाद ये मैं यकीन के साथ कह सकता हूँ, जब हमारी संसदीय दल की बैठक थी तो हमारे साथ उन्होंने कई ऐसे नौजवानों को टिकट दिया और 95-90% नौजवान जीत कर भी आए। तो वो उस बात से बहुत खुश थे कि समाजवादी पार्टी तीसरे नंबर की पार्टी ज़रूर है पूरे देश में, लेकिन सबसे यंग चेहरे देने वाली भी समाजवादी पार्टी।
समाजवादी पार्टी है।
तो ये गर्व और ये जो आप देख सकते हैं, ये टैग समाजवादी पार्टी के साथ लग गया है कि यंग लीडरशिप को भी आगे बढ़ाने वाली समाजवादी पार्टी है। तो ये बहुत गर्व है उनको इस बात का।
लोकसभा चुनाव जीतने के बाद किसी विपक्षी दल के नेता की शुभकामना आई आपके पास?
देखिए, लोकसभा जीतने के बाद हम जनसत्ता दल के राष्ट्रीय अध्यक्ष जी के पास गए थे और उन्होंने हमको बधाई दी थी। और कई ऐसे हैं विपक्षी दल के नेता जिनका नाम नहीं लेना चाहेंगे, जिन्होंने हमको बधाई ज़रूर दी।
हम्म।
और जिस तरीके से राजनीति होनी चाहिए, ज़रूरी नहीं है कि आपका कोई दूसरे पार्टी का आदमी जीत गया है तो आप उसको बधाई नहीं दे सकते। तो हमको बधाइयाँ मिली, हमने धन्यवाद सभी का किया।
एक नेशनल न्यूज़ चैनल को इंटरव्यू में बात करते हुए आप एक बहुत प्रभावशाली अंग्रेज़ी में बात करते न सुने जा सकते हैं, तो ज़्यादा कंफर्टेबल किधर रहते हैं, अंग्रेज़ी या हिंदी?
देखिए, पहले मैं अंग्रेज़ी में ज़्यादा कंफर्टेबल था, लेकिन दो महीनों से अपने लोगों के बीच में रह कर के ये कह सकता हूँ कि अब दोनों ही इक्वली सही है।
हाँ। अच्छा, रा, राजनीति आपका कार्य क्षेत्र है, इसके अलावा जब समय बचता है तो hobbies क्या हैं, खाली समय में क्या करना पसंद करते हैं?
हम्म हम्म। देखिए, अब तो बहुत मुश्किल है खाली समय मिलना, लेकिन खाली समय में स्पोर्ट्स खेलना मुझे बहुत पसंद है।
कौन सा गेम?
मैं क्रिकेट, हॉकी और स्क्वॉश खेलता हूँ।
स्क्वैश।
हाँ, और साथ में फुटबॉल भी बहुत पसंद है मेरे को। तो ये चार स्पोर्ट्स मेरे प्राथमिक रहे ही हैं स्कूल लाइफ से। और इसके अलावा मैं स्पोर्ट्स ज़्यादा इंक्लाइंड हूँ और समय मिलता है तो मैं बुक्स पढ़ता हूँ।
मुझे जहाँ तक याद आता है कैराना से इकरा हसन, मछली शहर से प्रिया सरोज, बिहार की लोकसभा एक, एक लोकसभा सीट से शांभवी चौधरी और भरतपुर से जाटव जी, पूरा नाम भूल रहा हूँ मैं, संजना जाटव।
संजना जाटव।
इन इतने लोगों की रेस में बड़ी कारीगरी के साथ आप फर्स्ट आ गए। तो देश का और आज़ादी के से अब तक का जो इतिहास है, इसमें सबसे युवा सांसद होने का अनुभव कैसा है?
देखिए, इतनी जल्दी जब आप देश की सबसे बड़ी पंचायत में बैठते हैं जा कर के, वहाँ पे जाते हैं, लोगों से मिलते हैं, वहाँ पे बहुत बड़े-बड़े नेता आते हैं, एक्सपीरियंस लोग आते हैं, प्रधानमंत्री जी आते हैं, तो आप समझ नहीं पाते हैं। ये तो सही बात है कि थोड़ा घबराहट होती है, पर धीरे-धीरे आप उसमें सम्मिलित हो जाते हैं, यूज्ड टू हो जाते हैं। लेकिन मैं इस चीज़ ज़रूर कहना चाहूँगा कि हमारे देश का संविधान, जिस संविधान के लिए हम लड़ाई लड़ रहे थे, जिस संविधान के लिए भारतीय जनता पार्टी संशोधन करने के लिए, बदलाव करने के लिए खुले मन से बोल रही थी, उस संविधान की ताकत है, आरक्षण के लिए बोल रही थी, लेकिन संविधान की ताकत यह है कि आज देश की सबसे बड़ी पंचायत में एक नौजवान भी लाखों लाख लोगों का जनप्रतिनिधि बन के गया है और अपने लोगों की बात रखेगा।
संविधान और आरक्षण।
तो एक मज़ा आएगा डिबेट करने में, अपने लोगों की बातें रखने में, बहुत बड़े भी नेता आते हैं उनको क्वेश्चन करने में। लेकिन मेरा ये है कि अपने लोगों का काम हो, चाहे सरकार से, हमारे सरकार से साथ मिल कर के काम हो या तो उनको बार-बार सवाल पूछ कर के काम हो, क्योंकि वहाँ पे हम सब बैठे हैं अपने लोगों का काम करने के लिए, अपने अपने लोगों का जनप्रतिनिधि हैं। सब लोगों का एक ही कर्तव्य है कि किसी तरीके से हम अपने लोगों को आगे बढ़ा सकें। तो मिल कर के काम किया जाएगा सरकार के साथ, सरकार के सामने कई ऐसे कठिन सवाल भी रखे जाएंगे जिस पे वो एक्शन ले, तो मज़ा आएगा।
जैसे राजनीति में क्या है कि लोग संसद में जाते हैं और बहुत आपके पहले भी कुछ-कुछ युवा चेहरे गए हैं, लेकिन ऐसा माहौल रहा है या ऐसा राजनीतिक पैटर्न रहा है कि एक समय के बाद वो भी सिस्टम में ढल जाते हैं।
हम्म।
तो जैसे अभी लोग, मैं जितना चुनाव को फॉलो करते हुए समझ पाया, लोग आपकी तरफ बड़ी होप की नज़रों से देखते हैं, बड़ा आशान्वित होकर। तो जनता को कैसे भरोसा दिलाएंगे कि आप भी उस सिस्टम में नहीं ढले ढलेंगे? और जैसे आपने कहा कि आप युवाओं की आवाज़ उठाएंगे, agniveer पे बात करेंगे, paper leak पे चर्चा करेंगे, किसानों के मुद्दे पे बात करेंगे, जो आवारा पशुओं की समस्या है उस पर बात करेंगे, तो कैसे ये भरोसा बना रहेगा आप लोगों का आपके प्रति, या कैसे बने कि कि आप भी उसमें शिथिल नहीं पड़ जाएंगे बतौर राजनेता?
देखिए, मैंने अपने लोगों को बहुत पहले ही बोल दिया है कि हम विपक्ष में, हम सरकार में नहीं हैं। तो जिस तरीके से हम काम अपने नौजवानों को नौकरी हो, चाहे किसानों के लिए काम हो, नौजवानों के लिए काम हो, वो करना चाहते थे, वो अभी हो नहीं पाएगा। इन और आप देखिए कि हमारा कर्तव्य दायित्व यह है कि हम सिर्फ जा कर के अपने लोगों की आवाज़ उठा सकते हैं। हमारे पार्टी के बहुत सांसद हैं, विपक्ष बहुत मजबूत है, बहुत सारे सांसद हैं, एक समय मिलता है सभी को, हमको भी मिलेगा, इतनी जल्दी नहीं मिलेगा, हमको बहुत कम समय मिलेगा अपने लोगों की बात रखने के लिए। तो ये सब हम अपने लोगों को पहले ही बता चुके हैं। हमारे से बहुत ज़्यादा उम्मीदें हैं लोगों को, लेकिन उम्मीदें बहुत ज़्यादा हैं, और बार बार हम उनको यही कहते हैं कि हम आपकी बात को रख सकते हैं, जो काम है वो सरकार को करना पड़ेगा।
उम्मीदें तो हैं,
तो इसलिए मैं बहुत सटीक होकर के, बिल्कुल ना मेरे अंदर कुछ ब्लैक और वाइट होकर के कोई ग्रे एरिया नहीं है, सीधा स्पष्ट तरीके से बोल देता हूँ क्या सच है क्या नहीं है। तो हाँ, मैं उनकी बातें पाँच साल तक रखता रहूँगा सदन में। कई बार ऐसा हो सकता है कि मेरे मुंह से वो बातें नहीं हुई हों, लेकिन मेरे पॉइंट्स माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी रखें। कुछ ऐसे अपने लोगों की बातें, क्योंकि ज़्यादा समय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी को मिलेगा, क्योंकि लोग उनकी सुनते हैं। बहुत बड़े-बड़े नेता जो अगर चैलेंज करेंगे, क्वेश्चन करेंगे, तो एक्शन सरकार उन पे लेगी। हो सकता है कि बातें वो बोल रहे हों, लेकिन जो पॉइंट्स है वो हमारे हों। तो ये मैं स्पष्ट तरीके से बोल देता हूँ। और क्या होता है कि सिस्टम में ढल जाने का मतलब ये होता है कि जब बात बार-बार रखने के बाद सरकार काम नहीं करती है तो लोगों का मनोबल गिर जाता है, तो उनको ये लगने लग जाता है कि ये भी सिस्टम में ढल गए, लेकिन जबकि असलियत कुछ और होती है।
गिरता है।
हमारी कौशाम्बी की अगर आप बात करें तो फिर जब जब सरकार रही है और मेरे पिताजी पावर में रहे हैं तो उन्होंने लोगों के लिए काम किया है और लोगों ने काम देखा है, चाहे वो नौकरी देना हो, चाहे वो ऐसे इंफ्रास्ट्रक्चर पूरे कौशाम्बी में बनाने हो जिससे हमारे लोग का उत्थान हो सके। एजुकेशन सेक्टर में, किसानों के लिए, हर सेक्टर में ऐसा काम करें। मेरे पिताजी को लोग कौशाम्बी का विकास पुरुष कहते हैं।
पुरुष।
तो आप देख सकते हैं कि जब हमारे पास पावर होती है तो लोग बहुत अच्छे से जानते हैं कि किस तरीके से हम काम करते हैं। तो मनोबल हमारे लोगों का डाउन नहीं होगा। हमारे लोग जानते हैं, सब कुछ देखते हैं, समझदार हैं। अभी हम विपक्ष में उनकी बातें रखेंगे, जब कभी पक्ष में आएंगे तो उनके लिए और अच्छे से काम करेंगे।
एक अंतिम प्रश्न, कौशाम्बी हम लोग भी गए, क्या है कि जब हम किसी ऐसे क्षेत्र में जाते हैं जहाँ की सड़कें ठीक ना हों, जहाँ झोपड़ियाँ ज़्यादा दिखें, जहाँ कच्ची बस्ती ज़्यादा दिखे या लोग कुएं से पानी भरते नजर आएँ, तो थोड़ी निराशा होती है। तो बतौर सबसे युवा सांसद किस तरह क्या संदेश देना चाहेंगे कि यदि भविष्य में आप सत्ता में आते हैं, चाहे वो केंद्र की हो या प्रदेश की हो, शहर कौशाम्बी लोकसभा क्षेत्र और ये जो शहर है कौशाम्बी, इसका पिछड़ापन कैसे दूर होगा?
देखिए, सबसे पहले जो सब लोग सुबह उठते हैं अपनी रोज़ी रोटी कमाने के लिए, कमाई बहुत ज़रूरी है। बिना कमाई के किसी की ज़िंदगी नहीं चल रही है, ना घर बन पाएगा, ना रोटी खा पाएंगे, कुछ नहीं होगा। हमारा कर्तव्य यह है कि उनको कमाई का एक इंफ्रास्ट्रक्चर बना कर दें, एक एक ऐसा तरीका निकालें जिससे हमारे नौजवानों को नौकरी मिले। जब कभी हम आएंगे सत्ता में, सबसे पहले प्राथमिकता यह है कि हमारे नौजवानों को नौकरी कैसे मिल सके और पक्की नौकरी कैसे मिल सके।
एक अच्छे पे वाली नौकरी कैसे मिल सके, जिससे वो अपना घर संभाल सके। बाकी जो रोड इंफ्रास्ट्रक्चर है, बिजली का है और पानी की प्रॉब्लम है, इसमें हमारी प्राथमिकता अभी भी है और आगे चल के हमारे पास सत्ता आएगी तो और ज़्यादा रफ्तार से ये काम हो पाएगा क्योंकि बजट ज़्यादा होगा। तो हमने जैसे बोला कि हमको अपनी नींव बहुत स्ट्रॉन्ग रखनी है, सबको ये सुविधाएं मिल सकें और फिर आगे चल कर के जो जो काम हमारे लोगों को जिस तरीके से उत्थान मिल सके, चाहे वो एजुकेशन में हो या फिर कुछ ऐसा हमको इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करना हो जिससे कौशांबी के लोग वहीं पे रह करके, वहीं कमाई करके, वहीं काम करें और वहीं अपना गुजारा करें, ताकि वहाँ की कौशांबी की एक जो माइक्रो इकोनॉमी वो चल सके। वो काम हम आगे करके करेंगे जब हम सरकार में आएंगे। तो अभी तो संघर्ष है, अभी तो हमारे लोगों के लिए भी संघर्ष है, लेकिन काम होता रहेगा, चाहे अभी स्तर छोटा हो, आगे चल के बड़े स्तर पे होगा।
तो ये थे हमारे साथ उत्तर प्रदेश की कौशांबी लोकसभा सीट से देश के सबसे युवा सांसद श्री पुष्पेंद्र सरोज जी।